नमस्कार, एमसीक्यू से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज के अपने पहले प्रश्न की ओर। प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एमसीएलआर फुल फॉर्म है marginal cost of fund based lending rate की परिभाषा को दर्शाता है। चार यहां पर ऑप्शन है। पहला ऑप्शन कि न्यूनतम ब्याज दर को यह संदर्भित करता है जिसे बैंक को उधार देने के लिए चार्ज करना चाहिए। दूसरा विकल्प है कि एमसीएलआर वह दर है जिस पर किसी देश का केंद्रीय बैंक धन की कमी की स्थिति में वाणिज्यिक बैंक को धन उधार देता है। तीसरा विकल्प है कि marginal cost of fund based lending rate यानी कि एमसीएलआर जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से उधार लेता है वह है। और चौथा विकल्प है डी, एक प्रावधान है जिसके माध्यम से अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक रातों रात तरलता प्राप्त कर सकते हैं यदि अंतर बैंक तरलता पूरी तरह समाप्त हो जाती है। तो इसका हम सही जवाब देखते हैं। इसका सही जवाब है ए, मतलब कि एमसीएलआर न्यूनतम ब्याज दर को संदर्भित करता है जिसे बैंक को उधार देने के लिए चार्ज करना चाहिए। अब हम करते हैं इसकी व्याख्या। तो व्याख्या के अंतर्गत जो यह है महत्वपूर्ण है कि आखिर यह समाचार में क्यों है। समाचार में इसलिए है कि हम ये जानते हैं पिछले सप्ताह आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने यह निर्णय लिया कि पॉलिसी रेट में 25 बेसिस पॉइंट यानी कि 0.25% की बढ़ोतरी कर देनी है। उसके बाद भारतीय स्टेट बैंक और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया सहित कुछ बैंकों ने यह निर्णय लिया कि ऋण देने के लिए जो एक आधार होता है जिसे हम एमसीएलआर कहते हैं, उस एमसीएलआर की सीमांत लागत को 10 आधार अंक बढ़ा दिया जाए। तो मतलब यहां पर यह है कि 10 बेसिस पॉइंट उसमें वृद्धि कर दी गई है। अब हम ये बात करते हैं कि आखिर एमसीएलआर होता क्या है। तो एमसीएलआर किसी भी बैंक के द्वारा ऋणदाताओं को जो ऋण प्रदान किया जाता है उसमें यह ऋण देने में जो बैंकों के द्वारा ब्याज लिया जाता है उस ब्याज के लिए यह आधार का काम करता है। एमसीएलआर के तहत बैंक हर महीने ओवरनाइट एक महीने, तीन महीने, छह महीने, एक साल और दो साल की ब्याज दरों की घोषणा करता है और यह घोषणा करना अनिवार्य होता है। इसके अंतर्गत अगर हम देखें तो किस किस प्रकार के ऋण आते हैं, तो घर के लिए ऋण मतलब होम लोन, संपत्ति पर ऋण, कॉरपोरेट सावधि ऋण। एमसीएलआर की इस व्यवस्था को 2016 में आरबीआई के द्वारा लाया गया और इसे लाया गया बेस रेट के स्थान पर जिसे 2010 में प्रस्तुत किया गया था। तो ये थी बात पहले क्वेश्चन से संबंधित व्याख्या की। अब हम बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, स्क्रीन पर यह है कि हाल ही में समाचारों में रहा क्वाउर शब्द है।
चार विकल्प हैं। विकल्प ए उल्कापिंड, विकल्प बी ब्लैक होल, विकल्प सी बौना ग्रह, विकल्प डी आकाशगंगा। आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है सी, मतलब कि जो कौर है वह क्या है, वह एक बौना ग्रह है। आइए अब इसकी व्याख्या करते हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि आखिर यह समाचार में क्यों है। समाचार में इसलिए है कि जो एस्ट्रोनॉमर्स हैं, एस्ट्रोनॉमर्स ने यह पाया है कि सौर मंडल के किनारे पर स्थित जो क्यूपर बेल्ट है, उस क्यूपर बेल्ट में जो स्थित कौर, जो कि एक बौना ग्रह है, उस बौने ग्रह के चारों ओर एक वलय पाया है। अब यहां पर बात यह है कि यह जो वलय पाया गया है वह वलय जो बौना ग्रह है उस बौने ग्रह से काफी दूर इस वलय को पाया गया है। और यह वलय पाना इसलिए यहां पर महत्वपूर्ण होता है क्योंकि जो एस्ट्रोनॉमर जो एक सिद्धांत देते हैं कि किसी भी ग्रह के नजदीक जो वलय पाया जाता है वह एक दूरी पर पाया जाता है, जबकि यहां पर क्या देखा गया है कि यह जो वलय पाया गया वह काफी दूर पाया गया है। अब यहां पर जिस सीमा की हम बात कर रहे हैं वह सीमा आखिर है क्या? उस सीमा का नाम है रोस सीमा। अगर हम रोस सीमा की बात करें तो जरा इस चित्र को देखिए। हम इस चित्र में क्या देख रहे हैं कि यह पृथ्वी है और यह चंद्रमा है। हम देख रहे हैं कि इन दोनों के बीच में एक दूरी है और इस दूरी के बावजूद भी पृथ्वी की तरफ से लगातार जो टाइडल फोर्स है वो लगाया जा रहा है। किसकी तरफ? चंद्रमा की तरफ। और चंद्रमा है पृथ्वी की तरफ जा सकती है या खींची जा सकती है, लेकिन नहीं जाती है इसलिए क्योंकि इस टाइडल फोर्स को चंद्रमा के द्वारा काउंटर किया जाता है चंद्रमा के अपने गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा। लेकिन जैसे जैसे चंद्रमा पृथ्वी की नजदीक अगर चला जाता है तो फिर यहां पर वो एक ऐसी दूरी होगी जिस दूरी पर, मतलब ये कि चंद्रमा का पृथ्वी की ओर गमन होना, लेकिन एक निश्चित दूरी आने पर स्थिति यह होगी कि यह जो टाइडल फोर्स है, यह टाइडल फोर्स जो चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण फोर्स है उसको वह खत्म कर देगा और जैसे ही यह होगा उसके बाद जो चंद्रमा है वो टूट फूट का शिकार हो जाएगी, मतलब उसका डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा। अब जिस यहां पर हम न्यूनतम ये दूरी की बात कर रहे हैं वही क्या है, इसे कहते हैं रोस लिमिट। अब इसके अलावा यहां पर हम देखें कि कुछ कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं। जैसे अगर बौना ग्रह की बात की जाए तो इसका मतलब क्या है, तो बौना ग्रह एक ऐसा आकाशीय पिंड होता है जो किसी अन्य ग्रह की परिक्रमा नहीं करता है तथा ग्रह के समान बहुत से गुण प्रदर्शित नहीं करता है। वहीं अगर क्यूपर बेल्ट की बात करें तो उसे देखिए, क्यूपर बेल्ट जिसका नाम एजवर्थ क्यूपर बेल्ट भी है। क्यूपर बेल्ट सौर मंडल के बाहरी क्षेत्र में पाए जाने वाला सरकम स्टेलर डिस्क है जो नेपच्यून ग्रह के परिक्रमा पथ के पास से शुरू होता है। साथ ही साथ यह मंगल और बृहस्पति के बीच पाए जाने वाला एक क्षुद्र ग्रह जो बेल्ट है उस क्षुद्र ग्रह बेल्ट के समान है, किंतु आकार और भार में उससे कई गुना ज्यादा बड़ा होता है। और इसी बेल्ट में ड्वार्फ ग्रह का वास होता है, जिसमें से एक महत्वपूर्ण ग्रह है वह है प्लूटो। और रही बात रोज सीमा की, जैसा कि हम जान चुके हैं, रोज सीमा की अगर हम बात करें तो रोज सीमा, इसका एक और नाम रोज त्रिज्या भी है। तो एक खगोलीय पिंड से दूरी है जिसके भीतर एक दूसरा खगोलीय पिंड केवल अपने स्वयं के गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा एक साथ रखा जाता है, जो हम यहां पर देख रहे हैं कि पृथ्वी और चंद्रमा का एक दूसरे के साथ बने रहना। अब हम बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न यहां पर यह है कि अल नीनो के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन, यह पेरू के तट से दूर पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में सतही जल का असामान्य रूप से गर्म होना है। दूसरा कि अल नीनो अटलांटिक में तूफान की घटनाओं को कम करता है। तीसरा, अल नीनो के दौरान भारत में मानसून प्रायः कमजोर रहता है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है या है? देखिए चार यहां पर विकल्प हैं। विकल्प ए केवल ए, विकल्प बी केवल दो और तीन, विकल्प सी केवल पहला और दूसरा, विकल्प डी पहला दूसरा और। आइए अब हम देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही, सही जवाब है डी। इसका मतलब तीनों के तीनों कथन सही है। अब देखते हैं इसकी व्याख्या। तो सबसे पहली बात यह है कि आखिर यह अल नीनो समाचार में क्यों है? तो समाचार में रहने का इसका कारण यह है कि महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट की जो बैठक हो रही थी, उस कैबिनेट की बैठक में वहां के डिप्टी सीएम ने यह बात कही है कि यह जो साल है, इस साल प्रशांत महासागर में अल नीनो घटना के विकसित होने की संभावना है और अगर अल नीनो की घटना विकसित होती है तो यह मानसून को काफी प्रभावित कर सकता है। आखिर अल नीनो है क्या? तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि अल नीनो पेरू के तट से दूर पूर्वी उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में जो सतही जल है उसका असामान्य रूप से गर्म होना है। और इसमें होता यह है कि जैसे जैसे तापमान बढ़ता है तो दुनिया भर में, मतलब वैश्विक स्तर पर बारिश का पैटर्न बदल जाता है। इस पैटर्न के बदलने से यह होता है कि कुछ स्थानों पर बहुत ही ज्यादा बारिश होती है, जबकि कुछ स्थानों को सूखे का अनुभव करना होता है। और वहीं अगर अल नीनो के भारत पर पड़ने वाले प्रभाव की अगर हम बात करें तो इसमें देखें क्या है कि अल नीनो के दौरान अक्सर भारत में मानसून की स्थिति कमजोर हो जाती है। और यह देखा गया है कि पिछले 130 वर्षों में भारत में सभी सूखे का जो 60% है वह अल नीनो के प्रभाव के साथ हुआ है। मतलब यहां पर यह है कि कुल सूखों में से 60% सूखे तभी आए हैं जब अल नीनो की घटना हुई है। और अल नीनो समुद्र के तापमान, समुद्री धाराओं गति और शक्ति को भी प्रभावित करता है। उसी के साथ साथ एक खबर यह भी आई, जो खबर एक रिपोर्ट पर आधारित है। रिपोर्ट का नाम है statement on climate for the state of Kerala 2022। इसको रिलीज किया है institute of climate change studies, जो केरला सरकार की है। उसमें यह बात कही गई है कि 1901 से अगर हम देखें तो 2022 केरला में छठा ऐसा साल रहा जो सर्वाधिक गर्म वर्ष रहा, वो भी कब से? 1901 से। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है, प्रश्न यह है कि फ्री फ्लोट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन है। पहला कथन, कि फ्री फ्लोट एक निजी तौर पर सूचीबद्ध कंपनी के बकाया शेयरों को संदर्भित करता है जो बाजार में व्यापार के लिए आसानी से उपलब्ध है। दूसरा कथन कि किसी कंपनी का फ्री फ्लोट निवेशकों को सार्वजनिक बाजार में कंपनी के शेयरों की संभावित तरलता के बारे में एक विचार देता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा से सही है या सही है? देखिए अब इसमें चार हमारे सामने विकल्प हैं। विकल्प ए केवल पहला, विकल्प बी केवल दूसरा, विकल्प सी पहला और दूसरा दोनों, और विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है बी, मतलब ये कि केवल दूसरा कथन सही है। अब हम इसकी व्याख्या करते हैं। इसकी व्याख्या के अंतर्गत अगर हम देखें तो सबसे पहली बात यह कि आखिर यह समाचार में क्यों है या खबरों में क्यों है। इसलिए है क्योंकि एमएससीआई, जिसको हम देखें कि आखिर वो है क्या, तो एमएससीआई ने यह बात कही कि Adani enterprises, Adani total gas, Adani transmission और एसोसिएट सीमेंट कंपनियों के फ्री फ्लोट को उसके द्वारा कम कर दिया गया है। तो अब हम बात करते हैं कि फ्री फ्लोट आखिर होता क्या है। तो देखिए, फ्री फ्लोट का जो फॉर्मूला है वो यह है कि किसी कंपनी के आउटस्टैंडिंग शेयर माइनस उसका प्रतिबंधित शेयर और माइनस क्लोजली होल्ड शेयर। तो अगर हम आसान भाषा में फ्लोट शेयर की बात करें या फ्री फ्लोट की बात करें तो उसका अर्थ यह होता है कि यह शेयर की वह संख्या है जो पब्लिक के द्वारा ट्रेडिंग के लिए उपलब्ध रहता है। मतलब यह किसी कंपनी की उन शेयरों की संख्या को बताता है जो वास्तविक रूप में बाजार में ट्रेड करने के लिए उपलब्ध होता है। उदाहरण देखें कि अगर एक कंपनी के 10 लाख आउटस्टैंडिंग शेयर हैं और फ्लोट शेयर की संख्या 5 लाख है, तो इसका मतलब है कि कंपनी के कुल शेयरों की संख्या में से केवल आधे शेयर बाजार में ट्रेड हेतु उपलब्ध है। वहीं अगर हम बात करते हैं एमएससीआई की, तो MSCI emerging market index Morgan Stanley Capital International द्वारा बनाया गया एक इंडेक्स है जिसे वैश्विक उभरते बाजारों में इक्विटी मार्केट के प्रदर्शन को मापने के लिए बनाया गया है और इसमें 23 उभरती अर्थव्यवस्थाओं के सूचकांक शामिल है। अब हम बढ़ते हैं अपने पांचवें और अंतिम प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कि थोक मूल्य सूचकांक वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत आर्थिक सलाहकार के कार्यालय द्वारा प्रकाशित किया जाता है। दूसरा कथन कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है। तो उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मतलब कि पहला और दूसरा दोनों कथन सही हैं। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। तो हमें जैसा कि पता है कि आरबीआई के द्वारा जो इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का एक टारगेट या सीमा है वह है चार प्रतिशत प्लस माइनस दो प्रतिशत। तो इसका अर्थ यहां पर यह है कि आरबीआई को जो मुद्रा स्फीति को नियंत्रण में रखना है वो दो से छह प्रतिशत की सीमा में रखना है। आइए अब हम देखते हैं कि डब्ल्यूपीआई क्या है। तो डब्ल्यूपीआई की अगर हम बात करें तो यह थोक में बेची जाने वाली वस्तुओं की कीमतों को दिखाता है और इसे वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत आर्थिक सलाहकार के कार्यालय द्वारा प्रकाशित किया जाता है। वहीं अगर हम सीपीआई की बात करें तो सीपीआई में वस्तुओं और सेवाओं दोनों को शामिल किया जाता है, जिसमें भोजन, चिकित्सा देखभाल, शिक्षा, इलेक्ट्रॉनिक्स आदि की कीमत में अंतर की गणना करता है, मतलब बढ़े हुए मूल्य की गणना करता है और इसे राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने कुल पांच प्रश्नों को देखा और उससे संबंधित हमने व्याख्या की, चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.